साथियो नमस्कार, साथियो आनन से रहें, प्रिकत के साथ सुरक्षित रहें और प्रसंद चित रहें सामने आप देख रहे हैं ये गुड़हल हैविकस का पौधा है और काफी बड़ा होगी गया है ये करीब 20 फीट इसकी हाइट हो गई है और देखिए सुन्दर फूल लगे हुए है इसी तरह आप सभी लोग हरे-भरे रहें इसी तरह खिलते रहें फूल की तरह ऐसी सुबकामना है अधरक्षा वंदन का पामि पर्व है सभी को बहुत बहुत सुबकामना है सभी लोग विकास करें प्रिगत के लिए और देखिए हर साल की भाती इस साल भी परत्योगता रक्षा से रक्षा प्रत्योक्ता क्रम संख्या पांच का आयोजन होने जा रहा है और ये नर्सरी फांडेशन ओरेई के द्वारा आयोजित होता है तो आप सभी लोग तयार हो जाएं और प्रिश्टन में पढ़ रहा हूँ पहला प्रिश्टन है स्री राम चरित मानस में पहला वा आखरी सब्द क्या है तथा सरप्रथम किस देव या देवी की उपासना स्री तुसी दाज जी ने की है पहला प्रिश्टन ये है अब दूसरा प्रिश्टन नोट करें माननी सर्वोच नियाले में ऐसे कौन से वरिष्ट अधिविक्ता एडवोकेट हैं जिन्होंने भारत की सबसे पुराने विवार्दिक मामले में माननी सर्वोच नियाले में नंगे पैर खड़े होकर मुगदमे की पैर्वी की उन वकील साब का नाम वचर्चित मुगदमे की जानकारी दी दिये दूसरा कुश्चा तीसरा है महान ग्रंट स्री गीता में कुल कितने स्लोक वा कितने अध्याय हैं तथा पत्रम, पुस्पम, फलम, तोरणम, यो, मे, भक्त्या, व्यक्षत ये सब्द किसने कहे हैं सबसे बड़ा बटवरक्ष, बर्गत वरक्ष कहां पर इस्थित है तथा भारती मूल के किस व्यक्जानिक के नाम नेशनल पार्क है पाच्वा प्रस्ण है कि परियावरन जलवायू प्रिकत की रक्षा करने के लिए भारत में किस विसेश प्रजाद के पौधों को बचाने के उद्देश से एक घटना घटित हुई थी जिसमें 363 आदमियों की निर्शन सत्या हुई थी यह घटना कहां पर कब घटित हुई तथा उन पेड़ों के नाम भी बताएं। अब छटवा प्रस्ण है कि ओलंपिक ओलंपिक खेलों में 800 ग्राम की ऐसी कौन सी वस्तु है तथा एरो डायना मिक्स सब्द का उपियो किस खेल से सम्मंदित है। क्या भारत के किसी खिलाड़ी का सम्मंद इस खेल से है तो उस खिलाड़ी का नाम हुआ उनके पूज्य माता पितादी का भी नाम बताएं। किस नाम से जानते हैं। सात्मा कुष्चन भी क्लियर हो गया सब। अब आठमा पढ़ें। विश्व वन दिवस विश्व पुस्तक दिवस किन तारीकों को मनाया जाता है। नौमा कुष्चन ये तो कुष्चन आठमा सरल है काफी। नौमा कुष्चन राष्ट पिता महात्मा गान्भी जी ने सोदेशी का नारा देते हुए विदेशी कपड़ों की हुली किस तारीक को और कहा जलाई थी। ये इंपोर्टेंट कुष्चन है थोड़ा साथ। अब सब दस्वा कुष्चन है। स्रीफल वा जीवन तरू किस पेड़ व्रक्ष को कहा जाता है तथा सर्व व्याधी नासक नाम से कौन सा व्रक्ष जाना जाता है। क्योंकि मूल तो ये परिछा प्रिकति और परियावरण चेतना के लिए ही तो देश से है तो इसमें प्रिकत के ही कुष्चन जादा है लेकिन थोड़े से ज्यान के लिए भी है। 9 अगस्त को राष्टी आंदोलन के दोरान भारत में कौन सी एतिहासिक घटना घटित हुई थी तता इसी तारीक को विश्व इस्तर पर एक निर्शन से घटना भी घटित हुई थी। दोनों घटनाओं के कृपिया नाम बताएं। बारवां किस वेद में पेड़ पौधों औसिद जड़ी बूटियों आधिका विबरान है। अब तेर्मा कुश्चन कुछ इंपोर्टेंट है। देख लें आप लोग 29 अगस्त को किस प्रिख्यात व्यक्ति का जन्म हुआ है। जिनने पूरा राष्ट गौरों से याद करता है। मतलब उनका जो उन्होंने कार किये उसमें हम लोग उनको गौरों से याद करते हैं। बहुत गौरों से, जिनको भारत रत्न दिया जाना चाहिए, परन्तु अभी तक उन्हें भारत रत्न प्राप्त नहीं हो सका है, वह किस जन्पद के रहने वाले थे, तथा उसी जन्पद की मणिकड़का थी, मणिकड़का थी, तो क्या आपने उनके गौरों गाथा को सुना है, मणिकड़का जी की गौरों गाथा के बारे में आपको बताना है, और उनका परिचाए बताना है, अब सब्धमा कुष्चन, उदंत मार्टंड क्या है, तथा दुनिया का सबसे पुराना ग्रंद युनेस्को ने किसको माना है, चौधमा कुष्चन यह हो गया सब, आप पंधरमा पढ़िए, चरेवेती चरेवेती सब्द किर्स ग्रंथ में लिखा है, इसका संबंध किस महान तेज़स्वी व्यक्ति से है, ये पंधरा कुष्चन है इस बार प्रत्योकता में, और इस प्रत्योकता को तो आप जानते ही हैं, जो लोग इसमें पहले सामिल हो चुके हैं, वो जानते हैं, कि इसमें जितनी जल्दी आप हमारे वाट्स अप, नमबर 9451848124, फिर से मैं एक बार पड़े दे रहा हूं, 9451848124, में जितनी जल्दी आप अपना प्रत्योत्तर हमको नोट कराएंगे, चाहे आप जरू पहले आ रहा है, आप उसी का दे दीजे, क्योंकि आपका नमबर तो हमारे उसमें फीड है ही, अगर नहीं फीड है तो मैं बाद में आप से जनकारी कर लूँगा आपके नमबर की, और इस तरह आप चितनी जल्दी हो सके, उतनी जल्दी इसका उतर दीजे, और हमारे जोगता का यही उत्देश है कि प्रकती, चलवायू और पर्यावरण का विकास हो, तथा प्रदूसर्ण के प्रती लोगों में जागरूगता की भावना हो, और इसलिए इसमें प्रकती और ज्यान से सम्मंधित प्रश्ण किये गए हैं, सभी लोग पूंड उत्साय, चेतन जनता और अति उत्साय के साथ इसमें सामिल हों, और उत्साय वर्धन करें, इसमें छोटे छोटे बच्चों ने ये ग्रूप बनाया है, और उन्हीं के द्वारा ये एक अच्छी योद्ना चल लही है, तो मैंने सोचा कि सभी को इसमें सामिल किया जाए, जिससे रक्षा से रक्षा और ग्यान से नौलिच, ये सीरसक बिंदू हैं, और इनको बल मिल सके, इनको आगे महत्व मिल सके, ऐसा हमारा उद्देश है और प्रक्ष्टी का चागरन हो सके, चलिए साब, आज इस सुबकार में लगते हैं, पुन्हें एक बार फिर से रक्षा बंधन की बहुत बहुत सुबकामना हैं, रक्षा और बंधन, तो जरूर बहन और भाई, भाई और बहन का ये पावन वरत है, लेकिन आज पेड़ों को और रक्षों को और पौधों को भी अपना भाई माल लें, और भाई इनको बहन माल लें, तो मेरी समझ से, जो हम अपने लिए, और इस समाज के लिए, आगे आने वाली पेड़ों के लिए, बहुत ही उत्कृष्ट और सरहनी कार कर सकेंगे, रचनात्मक रूप से, वैसे तो सभी मानों लोग जो कार आजकल कर रहे हैं, वो सभी लोग देखी रहे हैं, सुब यसे साम तक टीवी में चली रहा है, लेकिन उसमें भी रचनात्मक्ता का विकास करना है, स्री गीता में स्री अरविंदो जी ने कहा, कि जब आप इस दुनिया से प्रस्थान करें, तो उस समय भी कोई ना कोई अच्छा कार कर जाएं, और इसको महानदार्शनिक स्री सुकराद जी ने भी उसकी पुष्टी की है, तो प्रिकति और जलवायू से अच्छा स्रेष्ट कार कोई आज की तारीक में है नहीं, कोई कुछ भी कहे, और ये समस्या बहुत बड़ी आ रही है, और इसमें सब कुछ आगरूख होना है, और उसी उद्देश से ये प्रत्योगता का संचालन किया गया है, इसको होते होत पांच वर्स हो गया है, सबसे पहले इस प्रत्योगता में पांच प्रिशन पूचे गए थे, आज उनका करम पंधर तक पहुच गया है, और हर साल परमप्रागत रूप से ये इसी दिन, इसी तेवहार को ये प्रिच्छा का प्रत्योगता का आयोजन होता है, तो और इसका परणाम आगे आने वाली जन्माष्टमी को भगवान स्री कृष्ण योगे स्वर जी जिन्होंने गीता का ग्यान दिया, उस दिन इसका परणाम गोसित होता है, तो उस दिन तक आप सभी लोग इंतियार करिए, परणाम का, और सभी लोग आनन्द के साथ और उत्साय अधन के साथ इसमें भाग लीजे, बहुत बहुत धन्वाद, धन्वाद, थैंक यू, थैंक यू